नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Electrician थ्योरी की महत्वपूर्ण ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के बारे में। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे सभी क्वेश्चन और यह सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी टेक्नीशियन एग्जाम्स के लिए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपन ने सौ तक के क्वेश्चन देख लिए थे, आज बात करेंगे आगे के क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन नंबर 101 है, इनमें से कौन से सर्किट ब्रेकर में सबसे कम वोल्टेज रेंज होता है? कौन सा सर्किट ब्रेकर है जिसमें सबसे कम वोल्टेज रेंज होता है? सबसे कम वोल्टेज रेंज का कौन सा सर्किट ब्रेकर है? ऑप्शन दे रखा है air circuit breaker, tank type oil circuit breaker, air blast circuit breaker या S F six circuit breaker. तो इसका राइट आंसर क्या होगा फटाफट कमेंट करके बताना है सभी को। दोस्तों फटाफट बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों सबसे कम रेंज वाला वोल्टेज रेंज वाला सर्किट ब्रेकर है air circuit breaker. Correct answer क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा है, वायु की परावैद्युत क्या होती है? वायु की परावैद्युत सामर्थ्य क्या होती है? तीन किलो वोल्ट प्रति एम एम, तीन किलो वोल्ट प्रति सेंटीमीटर, तीन किलो वोल्ट प्रति मीटर या तीन किलो वोल्ट प्रति माइक्रोमीटर। तो कितनी होती है? कौन सा राइट आंसर होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन किलो वोल्ट प्रति एम एम। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा घटक विद्युत आवेश के रूप में ऊर्जा संग्रहित करता है? इनमें से कौन सा घटक है जो विद्युत आवेश के रूप में ऊर्जा संग्रहित करता है? ऑप्शन दे रखा है प्रेरक, प्रतिरोधक, संधारित्र या ट्रांसफार्मर। तो कौन सा है जो विद्युत आवेश के रूप में ऊर्जा को संग्रहित करता है, अर्थात एकत्रित करता है? फटाफट बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा संधारित्र। कौन करता है? कैपेसिटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? कैपेसिटर। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक ट्रांसफार्मर में नियमित दक्षता किस पर निर्भर करती है? आपूर्ति फ्रीक्वेंसी पर, भार धारा पर, लोड के पावर फैक्टर पर या बी व सी दोनों पर। तो ट्रांसफार्मर में नियमित दक्षता किस पर निर्भर करती है? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, फटाफट कमेंट करो। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बी व सी दोनों पर। किस पर? भार धारा पर भी और लोड के पावर फैक्टर दोनों पर दक्षता निर्भर करती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न डिवाइस में से कौन सा मुख्य रूप से प्रतिरोधी तापमान सेंसर और वर्तमान सीमित डिवाइस के रूप में उपयोग किया जाता है? ऑप्शन दे रखा है rheostat, light dependent resistor, voltage dependent resistor या एनटीसी थर्मिस्टर। तो कौन सा है इनमें से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनटीसी थर्मिस्टर। एनटीसी का फुल फॉर्म भी पूछ लेता है तो इसका फुल फॉर्म होता है नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। क्या होता है? Negative temperature coefficient. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक लेड एसिड बैटरी के विशिष्ट गुरुत्व का इस्तेमाल अक्सर इसकी मापने को लिए किसे मापने के लिए किया जाता है? एक लेड एसिड बैटरी के विशिष्ट गुरुत्व का इस्तेमाल किसे मापने के लिए किया जाता है? डिस्चार्ज होने की दर को, परिचालन तापमान को, चार्ज होने की दर को या उपयोगी जीवन काल को। तो किसे मापने के लिए विशिष्ट गुरुत्व का इस्तेमाल किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार्ज होने की दर को मापने के लिए विशिष्ट गुरुत्व का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कोरोना का क्या प्रभाव है? कोरोना का क्या प्रभाव है? बढ़ी हुई प्रतिक्रिया, बढ़ी हुई उपादान, बिजली के नुकसान में बढ़ती हुई हानि या धारिता। तो क्या है कोरोना का क्या प्रभाव है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बिजली के नुकसान में बढ़ती हुई हानि। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? Option C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एयर सर्किट ब्रेकर का गतिशील टर्मिनल किसका बना होता है? ऑप्शन दे रखा है कॉपर टंगस्टन मिश्र धातु का, इलेक्ट्रोलाइट कॉपर का, एल्यूमिनियम मिश्र धातु का या चीनी मिट्टी का। तो किसका बना होता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कॉपर टंगस्टन मिश्र धातु का। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? Option A. Next question दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सिंगल पोल स्विच को किस ऊंचाई पर फिट किया जाना चाहिए? सिंगल पोल स्विच होता है उसको किस ऊंचाई पर फिट किया जाना चाहिए? ऑप्शन ए दे रखा है जमीन से 3.19 मीटर की ऊंचाई पर, ऑप्शन बी दे रखा है जमीन से 1.5 मीटर की ऊंचाई पर, ऑप्शन सी दे रखा है जमीन से 2.5 मीटर की ऊंचाई पर, ऑप्शन डी दे रखा है 1 मीटर की ऊंचाई पर। तो सिंगल पोल स्विच को किस ऊंचाई पर फिट किया जाना चाहिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जमीन से 1.5 मीटर की ऊंचाई पर। राइट आंसर क्या होगा? Option B. Next question, अगला क्वेश्चन दे रखा है ब्रीदर क्या है? ब्रीदर क्या है? ऑप्शन दे रखा है एक विद्युत साधन है, एक प्रकार का रिले, एक प्रकार का ट्रांसफार्मर या एक अभिदिश साधन। तो क्या है ब्रीदर क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
राइट आंसर हो जाएगा एक अभिदिश साधन। क्या है? एक अभिदिश साधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक डायोड का कट इन वोल्टेज क्या है? एक डायोड का कट इन वोल्टेज क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन दे रखा है शून्य पॉइंट सात वोल्टेज, शून्य पॉइंट दो वोल्टेज, शून्य पॉइंट आठ वोल्टेज या एक वोल्टेज। तो कट इन वोल्टेज क्या है? राइट आंसर हो जाएगा शून्य पॉइंट सात वोल्टेज। राइट आंसर क्या होगा? शून्य पॉइंट सात वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ट्रांसफार्मर की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? प्रत्यावर्ती चुंबकीय फ्लक्स की, निरंतर चुंबकीय फ्लक्स की, प्रत्यावर्ती विद्युत फ्लक्स की या वर्धमान चुंबकीय फ्लक्स की। तो किसकी आवश्यकता होती है ट्रांसफार्मर की क्रिया के लिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रत्यावर्ती चुंबकीय फ्लक्स की। किसकी आवश्यकता होती है ट्रांसफार्मर की क्रिया के लिए? प्रत्यावर्ती चुंबकीय फ्लक्स की। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, जब किसी इंडक्शन मोटर पर लोड बढ़ाया जाता है तब क्या होता है? जब किसी इंडक्शन मोटर पर लोड को बढ़ाया जाता है तो उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन ए दे रखा है इसका पावर फैक्टर बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी दे रखा है इसका पावर फैक्टर कम हो जाएगा, ऑप्शन सी दे रखा है पावर फैक्टर में कोई बदलाव नहीं होगा, ऑप्शन डी दे रखा है पावर फैक्टर को लोड तक बढ़ बढ़ता जाएगा फिर दोबारा कम हो जाएगा। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जब इंडक्शन मोटर पर लोड बढ़ाया जाएगा, लोड को क्या किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा, तो इसका पावर फैक्टर लोड तक तो बढ़ता जाएगा, फुल लोड तक क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, फिर दोबारा कम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, फिर बाद में कम हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक श्रेणी मोटर को बिना लोड स्टार्ट करते हैं तो क्या होगा? एक सीरीज मोटर को अगर बिना लोड के स्टार्ट करते हैं तो उसमें क्या होगा? ऑप्शन दे रखा है गति तीव्रता से बढ़ती है, ऑप्शन बी दे रखा है गति तीव्रता से घटती है, ऑप्शन सी दे रखा है बल आघूर्ण तीव्रता से बढ़ता है, डी दे रखा है काउंटर ईएमएफ घटता है। तो जब एक श्रेणी मोटर को बिना लोड के स्टार्ट करते हैं, क्या करते हैं, बिना लोड के शुरू करते हैं तो उसमें क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गति तीव्रता से बढ़ती है। गति क्या हो जाएगी, तीव्रता से बढ़ जाएगी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लैंप और ट्यूबलाइट घरों में सप्लाई से किस प्रकार जोड़े जाते हैं? लैंप और ट्यूबलाइट घरों में सप्लाई से किस प्रकार से जुड़े होते हैं? श्रेणी क्रम में, समानांतर क्रम में, मिश्रित क्रम में या इनमें से कोई नहीं? कौन सा ऑप्शन राइट आंसर होगा? जल्दी कमेंट करो।
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा समानांतर क्रम में। किस क्रम में जुड़े होते हैं? समानांतर क्रम में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, घरेलू एवं औद्योगिक वायरिंग में प्रयोग की जाने वाली क्लिट वायरिंग है। घरेलू एवं औद्योगिक वायरिंग में प्रयोग की जाने वाली क्लिट वायरिंग है स्थायी वायरिंग, अस्थायी वायरिंग, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो घरों एवं औद्योगिक वायरिंग में प्रयोग की जाने वाली क्लिट वायरिंग कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी कमेंट करो। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अस्थायी वायरिंग। कौन सी वायरिंग है? अस्थायी वायरिंग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा सिलिकॉन की परमाणु संख्या होती है। सिलिकॉन की परमाणु संख्या कितनी होती है? चौदह, अठारह, बीस या चौसठ। तो सिलिकॉन की परमाणु संख्या कितनी होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, आरक लैंप का आविष्कार किसने किया था? आविष्कार किसने किया था आरक लैंप का? ओर्स्टेड ने, डेवी ने, जेसी बोस ने, इनमें से कोई नहीं। तो आरक लैंप का आविष्कार किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डेवी ने। किसने किया था? डेवी ने। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, डीसी की आपूर्ति निम्न द्वारा प्राप्त की जा सकती है। डीसी जनित्र, शुष्क सेल, सेकेंडरी सेल या उपरोक्त सभी। तो डीसी की आपूर्ति निम्न में से किसके द्वारा प्राप्त की जा सकती है? जल्दी से कमेंट कर दीजिए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी द्वारा, शोषक सेल से भी, डीसी जनित्र से भी, सेकेंडरी सेल से भी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। Thank you.